बिस्मिल्लाइर हमारी वहीम असलामलेकुम ट्रेंड्स आप देखरें हमारे यूटीब चैनल सीएसी गाइड ओफीशल और मैं हुम हमेद इरफालूला पॉजिटिव एट्वी टैटीनियम थिंकिंग आज हमारे साथ हमारे दोस्त मौजूद है आसिम यह हारबन इंगिनिंग लेकिन जहां से आप बिलाउंग करते हैं अबाई गाउज होता है वह फिर आपका अपना होता है तो असलामलेकुम वासम क्या आल है ठीक है वालेकुम असलाम इरफान बाई आप शुकर है आप सुनाए अलहम दोई लाजबर दस्त एक तो आप पहुंच गया है मुबारक ब अपना मतलब लाइफ एक्सपिरियंस यहां पे करें लोगों से मिलें अपना कल्चर इनको दें इन से अपना कल्चर लें तो कल्चरल एक्सचेंज वगरा हो तो मेरे तो यह दूआ है कि सारे स्टुट्ट आए इंशाला इंशाला सब ही आएंगे जब किस्मत में लिखा लेके गये थे लास्ट आइम जो वीडियो वेने जहांगीर के साथ बनाई थी वह दुबाई गये थे तो यह डारेक्ट पी आईए की फिलाइट से जो है यह पहुंचे हैं तो इनसे हम पूछेंगे कि क्या एक्सपैंसे से क्या थे अच्छा वीजा लगवाने के बाद आप अबने टिकट परचेस की थी तिकट आपने की परचेस की थी ओखान भूझ तो इस ततरा हुआ था मैंने ली थी तो दस परसेंट मिल रहा था दिसकांट लेकिन मैंने यह और मेरे साथ दोस्ताइथे उन्हों ने टिकट ली थी तो उस टाइम P.I.E. वालने 15% डिसकाउंट कर दिया था तो उसको तकरीमन 4,002,000 पी टिकट मिली थी मेरी तो थोड़ी मतलब 60,000 तक ज्यादा था लेकिन जो दो दिन बाद जब डिसकाउंट मिला था तो उसको वही मिला था तो पिर हम लोगों ने पीडिया वालने से बात करी कि वह भी स्टूडेंट हैं हम भी स्टूडेंट हैं तो अगर आप उनको इतना डिसकाउंट दे ने तो हमें 15% दें तो उनने कहा कि जो टिकट जिसने ले ली है जितने की वह उसको उतने की ही पड़ेगी अब चाहे लाग पैकी तकड मिले चाहे तीन लाकी मिले चाहे छे लाकी मिले इसने ले लिए उसने ले लिए अब वापसी निश्टा तो यह सीन में तो सही हो गया अच्छा टिकट आप करवाने के बाद चार लाग ऐसे समझेए चार लाग 65,000 की आपने टिकट परचेज कर ली इसके बाद पिर मेडिकल इंशोरेंस करवाई थी नहीं मैंने नहीं करवाई थी हमने युनिवस्टी वालों को टिकट इंटर्नी अपनी सेंड की थी युनिवस्टी वालों को बताया था कि हम आ रहे हैं तो युनिवस्टी वालों ने मतलब हम क्योंके मेरी CSC है तो युनिवस्टी वा पर्चेस किये थे आपने किछभी किया था य। जो ने कुछ भी नहीं पर्चेस क्या जो विड़ आउट सी सींड़ी का थे उनको य। इनने क्व में आपचेस करेंगे साहओ, dans Whenever तो ने कितने की पर्चेस कि थी और चार व आरेंडी की पर्चेस की दी छे महीने के लिए कोई है आइडिया इसका इतना खास आइडिया तो है नहीं क्योंकि मेरे जितने भी दोस्त है हम सारे CSE वाले ही थे अच्छे तो हम में तो टीचर ने मतलब साफ पहले बोला था कि पर्चेस कर दीन है तो हमने उनको दिखाया आइडविशन लोटे समने करा कि हम तो CSE के हैं हमारी नहीं है किसे आपको पता चलाता कि का आपकी इंशोर्स होगी है। यॉश्टी वारे ते कह दिया कि हम एंशोर्स कर लेंगे। अगर आपको प्रूफ दिया था उन्होंने या कुछ यह सी इस तरह हैं। प्रूफ अगरा तो कुछ नहीं दिया था बस उनों ने कहा था कि हम आपकी बाय कर लिए आल रेड़ी तो अब आपको किसी किसम की टेंशन लेने की या किसी किसम कुछ करने की ज़रूरत नहीं है लेकिन टीचर ने ये बताया था कि जो भी स्टूडेंट आ रहे हैं आने से प हो गया या कुछ भी हो गया तो वह अगर उसने इंशुरेंस बाय नहीं की होगी तो सारा खर्चा उसी का अपना होगा अगर उसने इंशुरेंस हम हमें बताएगा हम उसके इंशुरेंस बाय करेंगे तो वह सारा खर्चा चाहे तो किसी को पॉस्टिव हो गया तो उसका सार कि किस city से जाएंगे किस city land करेंगे है सब्सक्राइब कर लिए इसके बाद आपने दो पीसियाट कर वाए होंगे पाकिस्तान में से और वो किन दो किन दो लैब्ज से करवाया थे और उनका कितना expenses था आपका जो मैंने करवाय थे वो मैंने एक करवाय था Excel Lab से, इसलमबाद से दूसरा मैंने करवाय था IDC वो भी इसलमबाद में था तो पहले मैंने Excel से करवाय था दूसरा IDC से करवाय था मैंने Excel और IDC इस वज़ इस उसी चूज की कि इनकी रेपोटेशन थोड़ी अच्छी है as compared to other labs क्यांकि जब मैं टेस्ट करवाने गया तो Excel में Excel लेब में मतलब जो लोग अमेरिका जा रहे थे वो भी वहां से PCR करवाने आ हुए थे मतलब एक credibility होती है मतलब आपको खुद बे शुरूर्टी होती है और अगले जो चाइनीज हैं उनको भी होता है कि चलें मतलब एक reputation वाली जगह से आपने काया है तो बाकी बहुत से मतलब दोस्तों को मैं इस तरह भी जानता हूँ जिन्होंने गलोबल से करवाया मैं बहुत को ऐसों को जानता हूँ जिन्होंने मतलब मैं अपनी city से करवाया लेकर रिपोर्ट उनको इसलामबाद की मिली तो ये वाला scene भी था लेकर मैं तो खुद मतलब personally इसलामबाद किया था और वहां से नहीं मतलब दो करवाया थे test एक पहला Excel से करवाया था और दूसरा IDC से करवाया था पहला within 48 hours और दूसरा within 24 hours करवाया थे बिल्कुल इसी तरह पहला जब आप टेस्ट करवाते हैं तो उस पर जो time mentioned होता है जब आप दूसरी लैब जाते हैं तो वो उस time को देख के आपको time adjust कर देते हैं आपको उसका को issue होई सही है और इसके बाद पिर आपने green code के लिए इसके बाद बिल्कुल बिल्कुल इसके बाद मैंने green code के लिए apply किया था और यहां पर मैं थोड़े से points बताना चाहूंगा green code से related तो इसमें तकरीबन मैंने तकरीबन 2 बजे apply किया था तो मुझे तकरीबन 2 गहनट green code मिल गया था जिस वोटल में मैं असलमबाद में ठहरा हुआ था, वहाँ पे एक और लड़का भी था, उसने रात को दस बज़े एपलाइट है ग्रीन कोड के लिए, उसको भी एक ग्रेंटे बाद ग्रीन कोड मिल गया, वालब यह जिस तरह कुछ लोग कह रहे थे कि जल्बी एपलाइट क ले गया, वालब यह इस चीज़ का कुई इशू नहीं है, आप मलब जिस ताम भी कर लें कुई इशू नहीं है, सही हो गया, दो PCI टेस्ट करवाने के बाद और ग्रीन कोड लेने के बाद फिर आप लगज का क्या सीन था, आप कितना लगज आप डारेक्ट फ्लाइट में लगज गया थे, वो PCI की जो श्यांज की जाब अप लेंड हुए थे, लगज जो मेरा लगज था, वो था 40 केजी, मतलब जो मेरी टिकट पर लिखा हुआ था 40 केजी, एंड केरी के समयचे, नहीं, विदाउट हैंड केरी, अच्छा, सही है, हैंड केरी में 7 केजी, या 10 उखते लागेज़े जारी बना था और फिर दो बैग मैंने हैंड करी में रखे थे It. में एक लैपनाव भाला था Town इक और था So this is a यह दो बैग मैंने हैंड करी में रखे थे ङॉारी Let निम्कों वगरा इस तरह की चीज़े मैं साथ लेके गया था लेकिन शियान में मेरी यह चीज़े यूज नहीं हुई वहां पे इतनी ज्यादा यूज नहीं हो फिर मुझे हर बेर में जुबत पड़े तो अब जब आप यहां से सारा कुछ कुछ कराने के बाद पाकस्तान से अब जब डिपार्चर हुए अब यब शियान पहुँचे वहां पे क्या सीन था वहां पे आपने जाके वो ग्रीड कोड दिखाया उनको यह क्या सीन था वहां पे अपना बताए जी जी जब हम जिस तर आप शियान एरपोर्ट पे उतरे तो उनके मतलब चाइनीज ऑफिशन आगए प्लेन के अंदर तो उन्होंने कहा कि सिक्स्टी सिक्स्टी करके हम निकालेंगे मतलब फस्ट सिक्स्टी जाएंगे फिर बाद में फिर सिक्स्टी जाएंगे फिर बाद अधर नहीं जाने देना और दूसरी चीज़ जैसे हम गए मतलब वहां हमारे लावा कुई और नहीं था सिरफ पाकिस्तानी स्टुएंट्सी थे पतनी शायद उन्होंने हमारा कोई अलग से वे बनाया हुआ था या जो भी सिस्टम था तो वहां मतलब प्रोसेस बहुत जो बस हमें लेके जाती है एरपोर्ट से हमारे प्रोसेस उन्होंने बहुत जल्दी किया और वहां पर उन्होंने एक एडमिशन नोटिस चेक किया था और दूसरा यूश्टी का आपका किसी टीचर का या सुपरवाइजर का वह कंटेक्ट नंबर वह लाजमी ले रहे था और दूसरी चीज मैं पीछे बताना भूल गया हूं किरनशी के हवाले से क्रेंशी एक्षचेंग वह आप कितनी साथ लेके गयाते हैं मैं तकरीबान 5,000 तक मैंने ऑनलाइन बाइजी थी मतलब जो पर दिखी एकांटे पर सुपर दोंडितिन किसी आइजन से बाइचन के अपने किसी दोस्ट के इकाउंट में ट्रांसफर कर दी थी दोस्ता फाइदा यह बिल्कुल चाहिना में था उसका फाइदा यह है कि आप जब कर्णाइज में होते हैं तो आप बाहर नहीं जा सकते ना कोई आपसे मिल सकता है ना कुछ क्योंकि आपने सिम भाय करनी होती है अपने सिटी के लिए टिकेट भाय करनी होती है और दूसरा इस तरह के बहुत सी चीज़ें होती है जो ऑनलाइन हो सकती है और बाकी कैश वहां इतनी जरुवत नहीं पड़ दी तो मैंने बाकी अपने साथ में एक रिपैर भी नहीं लेके गए अच्छा नहीं आपका दोस्त था जिसके दोस नहों उन का क्याdem वह पर पिदी ले लेके जाए जाएंगे कितना के रहे जाये पांच से च्छहाजार होना चाहिए ठीक है अच्छा जब आप होडल में गये थे वहां पे कॉरंटाइन का जो है वहां पे आपका क्या एक्सपेंस थे पर डे कही साब से खाना शामिल था या नहीं था उसका क्या सीन था शियान में शियान में भूब मैं बात बताता हूँ ये करेंसी के हमाले से एक और पॉइंट मेरे माइन में मैं भूब बताना चाहता हूँ जे जे उसमें ये है कि करेंसी मैं अपने साथ मतलब एक लाख रुपई लेकर गया था पाकिस्तामी में ये ही सोच कि गया था कि चले मैं एरपोर वहां से कराएंगे लेकिन शुकर है कि मैं नहीं ले आया है अगर मैं चाइना ले रहा था तो मेरे किसी काम कर नहीं तो कि जब चाइना वालों ने हमें कहीं इदर उदर जाने भी नहीं दिया तो हम currency exchange कहां से कराते और दूसरी चीज़ कुछ होटल वाले dollars भी accept नहीं कर रहते वो कहते हैं कि हमें सिर्फ R&B ही चाहिए तो हम dollar भी नहीं लेंगे तो यह अपने मेक शोर कर लेंगे आपके पास R&B हो चाहे online में हो चाहे cash में हो लेकिन होने R&B ही चाहिए साइए तो कितना expense था आपका पारडे के इसाथ थे मेरा हमसे होटल वालों ने लिये थे 3550 साथ दिन के जी साथ दिन के लेकिन फिर हमने उनसे कहा था कि हम खाना आपका नहीं खाएंगे हम बाहर से order कराएंगे तो फिर हमें 2800 लोगों लिये थे साइए बाकिस के लावा था खाना में एक तरकिश रेस्टनाट है वहां से order कर वाया था वह जो खाने के लिए आपके पैसे जो आपने वह दिये थे वह फिर आपके दोस्ते वह उनको वीचर्ड के थरी उससे through send किये थे आपके पास उते ही कुछ नहीं ऐसे ही है बिल्कुल बिल्कुल यह हमारे मादल एक देन निकलेन से पहले होटल में एक देन निकलने से पहले वो जो 700RMB थे वो उन्हों ने refund कर दी थे तो जो आपने जाते साथ ही उनको पैसे दिये थे hotel में जब इटर हुए थे उसी वक्त आपने सारे पे пер एक कर दिये थे वह कुछ जो हाटल की चार्जिव similar के स्कॉर में था उसका हीटन था उन लोगों ने उन से 5,000 लिये थे एक्स्ट्रा भी ले लिये थे स्कोर्टी वगरा जो भी है और लेकिन हम लोगों से पहले पैसे ले रहे थे फिर अंदर जाने दे रहे हैं था लेकर मेरे और दोस्त अंदू में आया वो तीन दिन अंदर होट जाकर उनको कहा कि आप पैसे पे लाएंगे तो यह मतलब होटल की मैनेजमेंट पर डिपैंड करता है कि वह किस तरह का मतलब आपस ट्रीपमेंट करते हैं अगर पैसे पहले कुछ पहले मांगते हैं वह यह से अंदर जाने ही नहीं देते तो और कुछ कहते हैं कि चले कोई कि बाहर पे कर दो हैं बाद में आप पे कर दीजे तो यह मतलब बैसिकलिए यह होटल की डिपैंड करता है इस ओल्मेंट में आपगए ते वह आपको आपके पास च्वाइस तो नहीं थी ना हम इस हमिसे होटल में जाएंगे हमीस में जायंगे मलामना नहीं नहीं गौर्मेंट वाले आपको जैसे ही आप मतलब क्लेरिंस वगरा कराते हैं कस्टम से इमिग्रेशन से बाहर वो बसे खड़ी होती हैं वो आपका समान भी बाहर पड़ा होता है वो कहते हैं जल्दी से समान उठाएं और बसे में बैटें और वो खुद ही लेके जात हैं तो फिर पीछे और तीन बसे आई वो जो पीछे वाले लोग थे पुन के लिए वल्लब यह डिवाइब करके भेज रहते हैं आपको एक होटल में हाफ को दूसरे होटल में साथ दिन का यहां पर हो गया इसके बाद आपने जाना था हार्बें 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 यह डि आपके साथ ही आगे पीछे होगी फिर आप मज़े करेंगे सर्दियों के माइनस फॉर्टी फाइव जो होगा ना अब भी माइनस माइनस थ्री पर आ चुका है अच्छा कुल फी बन जाएगी तब तो चले अच्छा इसके बाद आप जो है कहते उसमें हार्बेंट तो आप जैसे ही आप मजब होटल में कॉरंट टाइम होते हैं तो आपको दो ट्रेवल कोड चाहिए होते हैं एक जिस परवेंस में आप हैं उस परवेंस का ट्रेवल कोड चाहिए होता है दूसरा कोड हमें चाहिए होता है जिस हमने जाना है जिस परवेंस में हमने जाना है दूसरा उसका code चाहिए होता है तीसरा में चाहिए तो ट्रेवल code तो यह तीन code हमें चाहिए होते हैं और यह airport के उपर बकाईदा जब आप चाइना से मतलब domestic उनकी flight लेते हैं तो वो बकाईदा यह तीन code चेक करते हैं आप से तो यह तीन code मतलब मतलब यह तीन code अगर आप पर पास होंगे तो आप ट्रेवल कर सकते हैं चाइना में अधर वाइज आपको ट्रेवल नहीं करने देते हैं अच्छा तो अब जब आप श्याहन से हर्विन गय थे तो आप सब्वे पर गय थे या भाई एयर गय थे अब बाई एयर गया था लेकिन मैंने connecting flight ले थी चाइना में भी कुनेक्टिंग फ्लाइट आपने वो उसके कितने चार्जिस थे उसके मेरे आया थे 580 आया थे और मेरे दो दोस्त गय थे वो डिरेक्ट में गय थे उनका आया था 950 आया था मेरे 580 आया थे मालब 45 मिंट का स जो लोग बैठे थे वहीं पर बैठे रहे जिनना उतरना था उतर गया जिनने प्लेन में आना था वो आ गया उतारते हैं किसी को भी नहीं हो तो मतलब वो connecting इस लिहास से थी यह नहीं है कि आप उतर के जाएंगे एरपोर्ट पर वेट करेंगे नहीं बस 45 मिंट का स्टे होत पाकिस्तानी जुगार लगाया था उसमें अच्छा उसको बताना चाहेंगे या उसको छोड़ दे नहीं यह चीज़ा यह मैं बता देता हूं मेरे दो दोस्ते दो पाकिस्तानी दोस्ते उनके पास 10-10 kg एक्स्ट्रा बांद रहा था तो उन से उन्होंने पर केजी 30 यॉन मत तक कर दिया मैंने का चलें एक्स्ट्रा अगर ले लेंगे तो 2-3 kg कर लेंगे लेंगे लेकिन मुझसे नहीं लिया एक्स्ट्रा अगर आपका 20 की रिक्वार्मेंट है अगर 2-3 kg उपर हो जाता है तो मतलब वो कुछ भी नहीं चोड़ देते हैं लेकिन मैंने यह किया था कि मैंने अपने तीन हैंड करी बनाए थे एक लैपटॉप बाला था और दो इसके इलावा बने और उनमें भी मतलब सारा सम्वान मैंने कप्ड़े शप्ड़े यह डाल दिया था जो लिक्विड और जो खाने पीने की या जो इस तरह के मिसाले बगर थे वह मैंने दूसरा जा रहा था लेकर उसने हैंड करी बना हुँ था तो यह पूच भी नहीं कहते हैं आप अप रैंब करेंगे अमयों बेक है, दो लम ले जा सकते हैं, तीन ले जा सकते हैं, फिर वो आपको कहेंगे, कि ये इसको लगे निता है.. सभी है.. मतलब आप रेसी जेए बैक एक चेंज करते हैं, डिवाइड करते हैं थे अपने आपको, बाकी कुछ नहीं था? बिल्कुल मतलब समान मैंने तीन वैगों मैं तीन मेरे पस भैग थे तो तीनोो को ऐने फैरी बना लिए, एक लैपटॉइक उसके लावा और उसकाई आउर अर्वाग के मेरे पसमेनने उनको भी फैरी मीरे ऑपर बना लिया कि हरुए में कि मिरे से पहले एक बंदा वर आ था हम fist लोग जो जा रहे थे । मैं था मीरे सा तिन और लोग थे तो हम 4 लोग न चार रहे थे और कुछ annih के भी तो उस्टभ में लेकर गए वहां पे 700rmb आया हमारा खक्चा खाना पीना इसी में इंकलूर था साथ दिन का साथ सो आरेंबी मतलब पर दे हंड्रेड आरेंबी पर लिकुल थी खाना सभी है वो खाना सभी है चाइनीज मुस्लिम था खा सकते हैं तो ठीक है खाए नहीं नहीं तो फिर ड्राइफ रूट लेकर हैं गुजारा करें पर दिर्ट पहुंचें वहां पर इस तरह कोई सीन था या बस ऑपन वाली लूट ने थी अच्छा जो अब जो लोग आये तो उनसे इन्होंने थी सो चार्ज करना शुरू कर दिया हमसे साथ सो लिया था तो पर जो हमारे बाद आरे हमसे दो दिन बाद एक बंगालिया उससे लिया फिर पाकिस्थानीं उनसे भी 23 सौड ले रहे हैं तो उन लोगों ने पूचा कि जो पहले रह के गया थे उन से आपने साथ सो लिया हमसे क्यू ले रहे हैं तो उनने कहा कि गौर्ण्म demiş ऑगर्न्मेश कर दिए होटल वालों ने कर रहा हम कुछ नहीं कर सकते हैं आप मतलब महां पर आपकी क्लासेज बगारा सारा कुछ स्टार्ट हो गया अब कुछ सारा कुछ ओक है कोई मसला नहीं है बिल्कुल फिलहाल तो कोई इशु नहीं है दूसरा आप बात कर रहे थे कि बस्ती मॉनिटरिंग तो साथ में होटल में किया वो आपकी आवाज जो है वो कट रही है बता नहीं मेरे पास नेट का मसला है या क्या चाक करें जी जी आपके बस होगा मेरे पास तो ठीक है अब क्या बता रहे थे है युट सुटी के स्टूडेंट थे उनको उस जी बी होटल था उसके बाद हमें लेआ है इस के बाद हमागे खाए उसमें तेन नहीं होटल है। तो वह पनी था खाना पी ईन रहना सौरा कुछ प्रिई दाब है और दोम में को रहन टाइम रखा है इनने यहां भी फुरी था मुनलब हम उनिवर्सटी के अंदर जब हम इंटर उए तो हम एक रुपया भी नहीं गिया इंको साथ दिन की कैद थी बाकिसारा कुछ फरी था нет इसके बाधिस काहड़ी और मक्ति और बाकिसे नौरमल था इसके बाग जब आप επर फिजिका डिरिजिस्ट्रेशन आपने करवा लियूपर कितने पाद आपने रेजिदेस परमिट के लिए अपलाई किया और वह जो है कितने आपके वह जो है उसके चार्जे जाए थे मेडिकल वगरा क्या सीटा मेडिकल तुमारा करवाय था आपने वहां जाए जाए के पहले तो जैसे हम इदर से फ्री हुए तो हम लोग गए जुनिस्ट इनके बाद काट रहा हूं जो पहले सीम आपने ली थी वह फारे नहीं वह भी आप यूज़ कर सकते हैं लेकिन वह बहुत एक्सपेंसिव होती है अच्छा है बलब उसमें आपको तक्रीबन वन फोर्टी यॉवान का पैकेज लगता है वन फोर्टी यॉवान का और मिलता पैकेज से मथे आपको तकशा है एक्सो पचास मूंशिवान की पचेस की ऐसमें जोenty वीड़ेता था इक साल का पर मंध पर मंध जेट सो जी भी पिर तो ठीक है फिर भी यह मेरे जैसा बंदा दस बंदा दो लोगों कर जाएगा लेकिन फिर भी अच्छा है और वाकि इसके बाद फिर आप फिजिकल अजी से मेडिकल आपने दुबारा करवाया था बिल्कुल, बिल्कुल हम लोगों ने मेडिकल दुबारा करवाया था क्योंकि हमारे दोस्त दोस्त ऐसे एते हैं जो खेहां देते हैं जो परकेसान दोनलबर virtual नमबर और वालने कहा कि तो मızरा आपूपंचर इसेटट कि अथा था तो यह कुछ दोस्तों की महरबानी पिर नोनक्स सेटब नियुक्त कितने ? तो दो मैंने चाइनीज का अपफुब कर्वाने जो करवाने ओक्मुछ और नं ते एकसप्ट लगा है तो इसके बाद आपने पिर वो क्या किते हैंशडमा इसके बाद आपने पर एक साल का लगा है तके कितने दो साल का लगा है उसके कितने हैं मेरे से जी बिलकुल जिस दिन हम ने मेडिकल करवाया उसी दिन ही हम चले गए थे तो उस उसी दिन एपलाय किया और चार सो आरेंबिया था मेरे नहीं बिल फ्ली हूं आपको निश्टा मेरे ख्याल में फिल हाल तक तो कुछ अच्छा आप पहुंचे थे 24 गल्बन जो लास्ट था अक्तूबर अगस्त था भी लास्ट मन्त कौन ज़ड़ा सेप्टेंबर 24 सेप्टेंबर को आप पहुंचे थे तो आपको स्टाइपेंड अभी मिल गया है या मिलना है कब का मिला है कितना ये बता दें इसके करियोसिटी है मुझे खुद भी अलट को भी होगी और अपितिक हमारा यहां पर बिल्क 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 अब ईतक हमारा यहां पर बैंक एकॉॉट नहीं बना गया हुआ pişुम्नीए नहीं हो तो पैलेक हолод बैंक एकाउंट पर कंश disappointment और टैझES वंसे बात उनमां जए सबकूब इता aan मतलब अब जीस दिन आप चाइना में इंटर होने उस दिन से इं इंटर होंके। मतलब आप 24 से इंटर हुए थे में 24 से इंतर होने हैं आप 24 पर 12 से स्टार ready में उपसाइंगाowym 20 को मुले दॉट उना से 3 दिन वहते आज मलें अगर 15 से 5 न नहीं बाद आएंगे तो हाफ मन्त का मिलेगा चाहे 24 को आए 28 को आए 30 को आए वो हाफ मन्त का ही आपको मिलेगा मतलब अभी आपको कुछ नहीं मिला बिल्कुल बिल्कुल वो कह रहते हैं कि अगले महीने जब जैसे ही हमारा बेंक एकाउंट बनेगा तो हम IESO वाले टीचर को अपना सारी बच गये थे वो आप उसी के साथ सर्वाइब कर रहे हैं क्या सीन है बिल्कुल बिल्कुल फिल्हाल तो उसी से चाल रहा है नहीं तो कम हो गया तो कोई उधार बगारा ले लेंगे क्योंके अभी दूसरा दिन भी थोड़े से रहे गए हैं तो अपना भी मिल जाएगा इंशाला बैंक एकाउंट अभी आपका नहीं बना कित्रों दिनों पर बनेगा बैंक एकाउंट वो तो दो दिन में बन जाता है उसका इस्यू नहीं है जैसे ही रेजिदेंस परमेट आएगा उसके बाद हम बैंक एकाउंट के लिए अप्लाय करेंगे वो एक दो दिन में बन जाता है उसका इस्यू नहीं है लेकिन इस दफाए नहीं नहीं पॉलिसी थोड़ी बहुत चेंज गया है दूसरा वो चैय रहते हैं जब तक डैंक वाले कहरते जब तक वह रेजिदेंस परमेट की कॉपी आहाँ नहीं कर्वाएंगे तो आपका एकांट नहीं अपन होगए तो पहले लड़के जिसमें के सिम हो आपके पास सिम हो तो आपका एकाउंट बन जाता था रेजिटेंस परमिट बार में लगता रहे लेकिन आप इस सफ़ाद पोड़के ने चेंज किया है सही हो गया मतलब के अब आपको जु है पदरासर आरंवी पहले वाला मिलेगा और आपको अज़ तीन атьटोफ़न आरंवी यह पहले मिल जाये का नहीं तीन जार और अध्यांस भी मिलेगा परक आरिण में भी देंगा जह सजा है साही है साही हो गया तो बस यही थी मेरे जी जी नवंबर का एडवास में अक्तूबर का तो वैसी देंगे और स्टमबर का हाफ देंगे सब्सक्राइब चैनले फिरल्कुल ने की चैनले इन सेख्ष आपके थाइम देने का शुकुरी यासे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो दॉछाप लाइगे ँटम बहुत बहुत शुक्री है आपने मतलब इतना टाइम दिया आपने आप तुर का प्यार ही है बस जो आम इदर बैठे हैं नहीं तो हम वहीं पाकिस्तान में बैठे होते हैं मतलब आपकी वीडियो वगरा देखके सारा कुछ बने में मतलब पॉस्टिविटी आती है बनलब अपने आपको एंकरेज करता है कि नहीं या कुछ करना है कुछ आगे जाना है तो मेरी यहीं दौा है कि बाकी जितने भी दोस्त पाकिस्तान में सारे आ जाएं और अगर आप तो मेरे खाल में कुनेक्टिंग भी लाओ हो गए है तो कुनेक्टिंग के थ्रू आ जाएं दूसरा आ जाएं मतलब आ जाएं वहां रहने का कोई फाइदा नहीं है एक तो आपकी स्टेड़ी आउनलाइन कुछ भी समझनी आता है तो आपको फाइदा है और दूसरा आप ज दब एक बंदे को सीखने को वीदर बड़ी चीज़ें मिलती हैं तो मेरे तो यही दूआ है कि आप सब दोस्त आजएं और बान भाई आप तो पहले-पहले आएं आप से मुलकात भी करनी है इंशाला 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 ज़रूर करेंगा अचा एक और चीज़ मैं आप जा आप लिए लेकिन पर भी यह लगा रहा ऐसा ही है न बिल्कुल बिल्कुल अलह तहला है सब को अच्छा रिस्क देने वाले बिल्कुल ऐसा ही है बंदा बस पॉजिटिव रहा और अपना जो है आपने जो आपने गोल सेट किया हुआ हूए उस्पर बस फोकस रखें और अल अब अब गया समें शाला फिर लगाते हैंगा अब आप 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 बाला खेल करें शाला ला आप अ कि अ